क्या आपको पता है ब्रेड पोहा या ब्रेड पुलाव कैसे बनाते हैं? कढ़ाई में तेल डालना है, राई डालना है। जैसे ही राई चटक जाए, मैंने उसमें आलू काटे हैं। आप चाहें तो बारीक काट काट के डाल सकते हैं, या जैसे मैंने लंबी लंबी स्ट्राइप्स में कट करे ना, वैसे ही कट करके डाल दीजिए। ढक्कन लगा के कुक कीजिए जब तक ये ना पूरे पक नहीं जाए, हल्के से ब्राउन ना हो जाए। सो बीच बीच में चलाते रहिए, वरना क्या होता है जल्दी से चिपक के जल जाएँगे। ये देखिए अब ये परफेक्टली डन है। मैं डाल रही हूँ इसमें हरी मिर्ची, ढेर सारा प्यार और प्यार नहीं, कड़ी पत्ता और प्याज। <laughs> प्यार भी डालना है, that is also obvious, ढेर सारा प्यार डालना है। और इनको अच्छे से हम मिक्स करके भून लेंगे। सो ज़्यादा कुकिंग नहीं करनी है, प्याज का कच्चापन निकल जाए ना पूरी तरीके से, उतना ही आपको इसे कुक करना है। ये रेसिपी पता है very close to my heart है। मैं मम्मी मेरी बनाती थी खूब सारा। अब मैंने हल्दी डाल दी है ताकि हल्दी भी पक जाए अच्छे से, इसे हम भून लेते हैं। सो मम्मी जब भी कुछ समझ नहीं आता था और ब्रेड हो जाती थी, ब्रेड हम के शौकीन नहीं थे, हम लोग कम खाते थे। कभी कभार ब्रेड आई बटर के साथ खाने के लिए पापा के लिए, तब अगले दिन इतनी ब्रेड का क्या करें, तो मम्मी ये बना लेती थी। लेकिन हमारा इंडियन कुकिंग इतना वर्सटाइल है। पहले अब आप टमाटर डाल लीजिए, ठीक है। मैंने बारीक बारीक नहीं काटा क्योंकि जो एकदम गला हुआ टमाटर है ना, उसका अच्छा नहीं लगता हम लोग को। सो मैं इसे ना पतली पतली स्लाइसेस में काट के हल्का हल्का ही भूनूंगी। अच्छा, अब इसके बाद हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक, बिल्कुल स्वाद के अनुसार आप डाल लीजिए। इसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, गरम मसाला का पाउडर, आप चाहें तो भुना जीरा भी डाल सकते हैं, अमचूर भी डाल सकते हैं। तो ये सब मसाले बढ़िया से डाल के आपको भून लेने हैं। अब इस टाइम पे जब ये मसाले डाल के आप भून लें, आपके पास दो चॉइसेस है। आप इस तरीके से जो ब्रेड काट के मैंने रखी है, एक ब्रेड को नाइन स्क्वायर्स में मैंने काटा है, वो डाल लीजिए, या आप रात की बची हुई रोटियों को कट करके नूडल शेप में जैसे भी हो ना, वो डाल सकते हैं। या आप क्या डाल सकते हैं इसमें, बहुत सी चीज़ें यार, बहुत सारी आइडियाज़ मिल जाती है इंडियन घरों में। बस अब मैंने इसमें डाल दी ब्रेड। धीमी आंच में मैं अच्छे से इसे धीरे-धीरे मिक्स करूँगी और जैसे ही मुझे लगता है ना कि हाँ ब्रेड भी हल्की-हल्की गर्म हो गई है, फिर गैस बंद करके मैं इसमें डाल दूँगी कुछ बूंदे नींबू की। धनिया पत्ती डालना ना भूलें। उस दिन मेरे घर पे धनिया नहीं था, गर्मियाँ आने लग गई है, धनिया भी अच्छा नहीं आ रहा, तो मन तो बहुत दुख करता है बिना धनिया के, पर क्या करें गर्मी इतनी है। अरे ये क्या भाई, हिलाते ही जा रही हूँ, हिलाते ही भूल गई मैं वीडियो बंद करके देखना। एनीवेज ये देखिए अच्छे से ब्रेड रेडी। अब ऊपर से डाला नींबू का रस। सो ये है once in a life time वाला मेरा वाला नाश्ता। बहुत रेयरली बनता है, पर जब बनता है मैं बहुत इंजॉय करती हूँ क्योंकि बचपन याद आ जाता है। और क्या-क्या नाश्ते में आप लोग को पसंद है? मुझे पोहा नहीं पसंद था पर अब अच्छा लगता है। मुझे उपमा भी नहीं पसंद था पर अब ठीक लगता है क्योंकि बेटा खाता है। मुझे सबसे ज़्यादा नाश्ते में पता है मारवाड़ी नाश्ता पसंद है। टिकड़ा, बीरी, फलिया, फोफलिया। तो ये डिफ़िकल्ट है मेरे लिए एक्सप्लेन करना कि क्या है, पर मुझे देसी और नाश्ता पसंद है। तो मैंने अपना जो ब्रेड पुलाव है या ब्रेड पोहा, इसे सर्व कर लिया है एक ग्लास भर के छाछ के साथ और खूब एंजॉय किया मैंने। गर्मा गर्म ब्रेड और ठंडी ठंडी छाछ, इस तरीके से इंजॉय। अब पता है हैवी चीज़ें पसंद भी नहीं आती गर्मी में, ऐसे लगता है कुछ लाइट खा लो पी लो, खा लो क्या पीने का मन करता है, ठंडा ठंडा कुछ पी लो। पर मुझे ऐसे लगता है कि ये नाश्ता ना सबको अच्छा लगेगा गर्मियों में, ब्रेड पोहा और साथ में ठंडी छाछ। छाछ में आप चाहें तो मसाला छाछ बना लें या जीरा वाली छाछ बना लें, तड़के वाली छाछ बना लें। अब बताइएगा ज़रूर कैसा लगा।